हेलो स्टूडिंस तो आज हम आपकी बिहाइव बुक के सेकंड चाप्टर दे साउंड अफ म्यूजिक के पार्ट टू दे शैहनाई और बिस्मिल्ला खां के एक क्विक और शौर्ट सम्मरी देखेंगे और साथी साथ हम एंसी आर्टी के सारे क्वेश्टन आंसर को डिस्कास क नामी है द शैहनाई और बिस्मिल्ला खां इस लेसन में आप बिस्मिल्ला खांजी के पारे में पढ़ेंगे और उन्होंने कैसे इस पूरी दुन्या में शैहनाई को फेमस किया वो जालेंगे सो बिस्मिल्ला खाजी की वज़े से ही शेहनाई इस दुनिया में फेमस हुई So he made a valuable contribution to the world of music through the शेहनाई Music की दुनिया में शेहनाई का उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया इस पूरी दुनिया का introduction शेहनाई से बिस्मिल्ला खाजी नहीं करवाया He belonged to a family of musicians और बिस्मिल्ला खाजी का जन्म एक ऐसे परिवार में हुआ था जहां पर सबके सब musicians थे उनके grandfather, उनके father, उनके maternal और paternal uncles मतलब कि उनके mama, ची, चाचरी, everybody was musician in their family सब शेहनाई वादक थे There is a story associated with the discovery of शेहनाई that Aurangze banned the play of Pungi in his royal court because it produced an unpleasant sound तो अब शेहनाई के discovery कैसे हुई इससे जुडी हुई एक कहानी है तो Aurangzeb, he was a Mughal emperor Aurangzeb ने अपने royal court में, मतलब अपने शाही दरबार में Pungi Bajana banned कर दिया था क्यों? क्योंकि Pungi की आवाज उसे बहुत खराब, श्रिल और अन्प्लीजन लगती थी So that's why he banned the play of Pungi in his royal court A barber belonging to a family of musicians decided to improve the sound of Pungi and hence discovered शेहनाई एक barber था जो musicians की family से belong करता था और उसका Aurangzeb के royal court में आना जाना भी लगा रहता था So he decided के Aurangzeb ने Pungi को banned कर दिया है क्योंकि वो एक unpleasant sound produce करता है तो मैं इस Pungi की आवाज को improve करके रहूंगा I am going to improve the sound quality of this Pungi तो उसने क्या किया? Pungi से बड़ा और Pungi से ज़्यादा चौड़ा एक खाली stem का टुकड़ा ले लिया उसमें साथ holes किये ठीक है? और उन holes पे जब वो उंगलिय रखता और बारी-बारी से उन उंगलियों को हटाता और उसमें फूक मारता उस instrument में तो वो instrument एक बहुत प्यारी sound को produce कर रहा था फिर उसने अपने इस instrument को Aurangzeb की royal coat में मतलब शाही दर्बार में बजा कर सुनाया Aurangzeb was so impressed तब ही से उस instrument का नाम शेहनाई पढ़ गया क्योंकि वो पहली बार शाही दर्बार में बजाया गया था तो शाह word is taken from there और वो एक नाई ने डिसकवर किया था बार बर ने that's why that instrument's name was शेहनाई ओके? शेहनाई became a part of auspicious occasions and also a part of nine musical instruments played at Aurangzeb's royal court तो शेहनाई जितने भी auspicious occasions थे उनमें बजाई जाती थी auspicious मतलब जितने भी शुब काम थे शुब कार्य उन सभी में शेहनाई को बजाया जाने लगा और Aurangzeb के court में नौ musical instrument थे जो बजाया जाते थे शेहनाई was one of them He was born at Dumrao अब यहाँ पर बिस्मिल्ला खाजी की बात हो रही है He was born at Dumrao बिहार in 1916 बिस्मिल्ला खाजी का जन्म बिहार में 1916 में हुआ था All his family members were renowned शेहनाई players तो उनके सारे family members एक उन्दा लेवल के शेहनाई players थे उनके पिता जी, उनके दादा जी उनके maternal और paternal uncles सब शेहनाई बजाया करते थे As a child He used to visit the Bihari ji temple to sing Bhojpuri Chait and was rewarded by a laddo weighing 1.25 kg तो जब वो छोटे थे बिस्मिल्ला खाजी वो Bihari ji temple में जाया करते थे जहां पर वो Bhojpuri Chait This is a folk song वो गाया करते थे और इसके इनाम में उन्हें एक 1.2 kg का laddo मिलता था जो वहां के local महराज उन्हें देते थे तो ये 1.25 kg का laddo जब उन्हें as a reward मिलता था तो वो बहुत खुश हो जाते थे तो किसी को नहीं पता था कि एक दिन ऐसा आएगा जब उन्हें 1.25 kg के laddo से नहीं बलकि भारत रत्म से नवाजा जाएगा At the age of 3, he got fascinated by शेहनाई when some maternal uncle is playing शेहनाई तीन साल की उमर में वो शेहनाई से बहुत जादा अट्राक्ट हुए जब उन्होंने maternal uncle, अपने मामा जी को Ali Baks Khan जी को शेहनाई बजाते वे देखा He started taking lessons with his maternal uncle Ali Baks Khan and used to practice the whole day at Mangala Maya Temple, Balaji Temple और by the banks of Ganga तो उन्होंने maternal uncle Ali Baks Khan जी से शेहनाई के lessons लेना शेहनाई के लेना शेरू कर दिया जो भी वो अपने maternal uncle से सीखते उसे पूरे दिन प्राक्टिस किया करते थे Mangala Maya Temple पे, Balaji Temple पे या फिर Ganga नदी के किनारे उन्हें ऐसा लगता था कि Ganga जी उन्हें शक्ती देती हैं to practice more and more At the age of 14 he performed at Allahabad Music Conference and was appreciated by Fayaz Khan Then he started playing at All India Radio लखनौ 14 साल की उमर में उन्होंने Allahabad Music Conference में perform किया और वहां उन्हें Fayaz Khan जी ने appreciate किया Fayaz Khan जी एक जाने माने vocalist थे उस समय के फिर उसके बाद बिस्मिल्ला खाजी ने All India Radio लखनौ में अपनी performance देना स्टार्ट कर दिया वो एक जाने माने शेहनाई वादक बन गए थे जिन्हें आप अकसर रेडियो पर सुन सकते थे He played शेहनाई on 15 August 1947 to greet the whole nation तो वो एक ऐसे पहले शक्स थे जिन्होंने 15 August 1947 को पूरे नेशन को greet करते वे शेहनाई बजाई थी It was an auspicious day क्योंकि उसी दिन इंडिया को आजादी मिली थी तो प्राइम मिनेस्टर पंडित जवाहालाल नहरू कि स्पीच से पहले उन्होंने पूरे नेशन को greet करते वे शेहनाई बजाई थी He performed in various countries like Afghanistan, America, Australia, Japan, तहरान etc. उन्होंने सिफ इंडिया में नहीं बलकि international level पर शेहनाई बजाई उन्होंने बहुत सारी countries में अपनी performances दी जिसे कि Afghanistan, America, Australia, जापान और तहरान तहरान में तो एक auditorium को उन्हीं का नाम दे दिया गया He composed hit songs in movies गून जुठी शेहनाई और कन्नड फिल्म सनदी अपनना तो उन्होंने बॉलिवुड में दो movies में song composed किये और वो song super duper hit रहे तो उन्होंडो मुवीज का नाम था गून जुठी शेहनाई और एक कन्नड फिल्म भी थी सनदी अपनना लेकिर उनका मानना ये था के ये जो बॉलिवुड की fake दुनिया है artistic world ये उन्हें नई रास आएगा तो इसलिए उन्होंने उन दो movies के बाद दुबारा किसी भी movie के लिए song compose मही किया ठीके वो artificial world से दूर रहना चाते थे He was very down to earth चीके He was attached to Dumrao and Banaras और अपने गाउँ दुमराओ और Banaras से तो उनका एक अच्छा खासा रिष्टा था वो कहते थे कि मैं पूरे वर्ल्ड में घूम चुका हूं लेकिन सबसे beautiful दो ही जगे हैं एक डुमराओ और एक Banaras वो इतने ज़ादा अपने गाउँ और अपने कस्बे से जुड़े हुए थे For him, music was above all the religious barriers और एक मुसल्मान होते हुए भी वो मंगला मया मंदिर में जाय करते थे बालाजी मंदिर में जाय करते थे और गंगा मया को बहुत मानते थे हमने पूरी समड़ी अच्छा से डिसकास कर ली Now we'll discuss all the NCRT question answers, okay So, पहला question Why did Aurangzeb ban the playing of Pungi? Pungi को Aurangzeb ने अपने royal court में ban क्यों किया? क्योंकि it used to make unpleasant and shrill sound, okay So, मैंने लिखा है Aurangzeb dislike the sound produced by the Pungi तो Aurangzeb को Pungi का sound बिलकुल पसंद नहीं था It was considered to be a noise maker as it was shrill and unpleasant तो Pungi को एक सिर्फ शोर मचाने वाला instrument समझा जाने लगा क्योंकि वो जो आवाज produce करता था वो बहुती loud होती थी, shrill होती थी और कानों में चुबती थी So, he banned playing of Pungi in his royal court और इसी वज़र से उसने अपने शाही दर्बार में Pungi को ban कर दिया समझा गया? Next question How is a शेहनाई different from a Pungi? तो शेहनाई और Pungi कैसे अलग है? Pungi एक खराब, unpleasant, shrill आवास produce करती थी जबकि शेहनाई एक pleasant आवास produce करती थी Pungi शेहनाई के comparison में पतली थी और छोटी भी थी So, यही सब लिखना है हमने इस आंसो में Although the शेहनाई is also a redid musical instrument like the Pungi It differs in shape, size and the quality of sound produced by it देखिए, redid का मतलब होता है एक लकडी के टुकडे से जो की hollow है अंदर से एक hollow लकडी के टुकडे से बनने वाला instrument is called redid musical instrument तो Pungi भी लकडी के टुकडे से बनता था और शेहनाई भी एक hollow लकडी के टुकडे से बनता था So, although the शेहनाई is also a redid musical instrument like Pungi It differs in shape, size and the quality of sound produced by it उन दोनों में size का difference था shape का difference था और quality of sound का भी difference था शेहनाई एक pleasant sound produced करता था जबकि Pungi एक unpleasant और shrill sound produced करता था It was made with a hollow stem which was longer and broader than the Pungi and had seven holes on it तो शेहनाई को Pungi के comparison में एक लंबी और चौडी stem से बनाया गया था और उसके उपर साथ holes किये गए थे The sound produced by the शेहनाई was soft and melodious in contrast to the shrill noise made by the Pungi तो शेहनाई एक बहुत soft and melodious sound को produce करती थी जबकि Pungi unpleasant और shrill sound को produce करती थी So that was the difference between the two Now we'll discuss the third question Where was the शेहनाई played traditionally? How did Bismillah Khan change this? तो पहले शेहनाई कहां पर बजाई जाती थी? पहले शेहनाई सिफ रॉयल कोट्स में या फिर किसी auspicious occasions में marriages में पूजाओं में बजाई जाती थी लेकिन बिस्मिल्ला खां जी इसको international level तक ले कर गये थे Okay So traditionally the शेहनाई was played at रॉयल कोट as a part of traditional collection of musical instrument called नौबत तो वो जो औरंग जेब के कोट में नौ musical instruments थे उनका नाम था नौबत ठीक है? और पहले ये शेहनाई सिफ रॉयल कोट में बजाई जाती थी and in all auspicious occasions and auspicious places like temples and at weddings तो शेहनाई सिर्फ शुब कार्यों के लिए बजाई जाती थी marriages में, marriage is also an auspicious occasion या फिर कोई पूजा हो गई उसमें शेहनाई का उपयोग किया जाता था बिस्मिल्ला खा जी ने बहुत सारे राग को इन्वेंट किया था He was the first one who brought शेहनाई on the stage तो वो पहले एक मात्र ऐसे शक्स थे जिन्होंने शेहनाई को stage पर रिप्रेजेंट किया तो उन्ही की वज़े से classical music instruments में शेहनाई भी शामिल हो गई ठीक है? So this was our third question Now we'll discuss the fourth one When and how did बिस्मिल्ला खाँ get his big brick? Big brick मतलब उनकी life का जो turning point था वो क्या था? उनकी life का turning point जब उन्होंने All India Radio लखनौ को join किया क्योंकि उसी के बार वो एक जाने माने शेहनाई वादक बने थे सब लोग उन्हें जानने लगे थे ठीक है? बिस्मिल्ला खाँ गॉट इस big brick when in 1938 the All India Radio opened its station at Lucknow तो 1938 में जब All India Radio ने अपना एक station Lucknow पर भी खोल दिया that point was his life's turning point उन्होंने All India Radio लखनौ को join किया और वहाँ पर अपनी performance देना start कर दिया He played शेहनाई from the radio station regularly and his music became popular through it तो वो regularly All India Radio लखनौ में अपनी शेहनाई बजाने लगे He became popular through it और उसकी वज़े से उन्हें बहुत popularity मिली He became a popular शेहनाई player to whom you can listen often times और वो एक बहुत जाने माने शेहनाई वादक बन गए जिनको कि आप रेडियो पर अक्सर सुन सकते थे So this was our fourth question अब हम fifth question discuss करेंगे Where did बिस्मिल्ला खा प्लेद शेहनाई on 15th August 1947? Why was the event historic? तो 15 August 1947 को बिस्मिल्ला खाजी ने कहां पर शेहनाई बजाई थी? उन्होंने Red Fort में पंडित जवाहर लाल नहरुजी के सामने पुरे नेशन को ग्रीट करते वे शेहनाई बजाई थी Why was that event historic? वो event historic क्यों था? क्योंकि यार इंडिया को freedom मिल रही थी और पहली बार किसी इसान ने पुरे नेशन को ग्रीट करते वे शेहनाई बजाई तो historic तो moment हो गाई न So मैंने लिखा है आपर On 15th August 1947 बिस्मिल्ला खा प्लेट दे शेहनाई from the Red Fort and greeted the entire country तो 15 August 1947 को बिस्मिल्ला खाजी ने Red Fort से शेहनाई बजाई और पूरे नेशन को ग्रीट किया The event was historic as it was the day when India gained independence from the British rule वो दिन historic इसले था क्योंकि उसे दिन इंडिया को independence मिली थी British rule से बिस्मिल्ला खाजी की performance खतम होने के बाद पंडित जवाहलान नहरू जी जो की इंडिया के first prime minister थे उन्होंने अपनी famous speech ट्रेस्ट विद देस्टिनी सबके सामने कहकर सुनाई So that's why it was a historic moment Now we'll discuss the sixth question से वो कुछ जादा ही जुड़े हुए थे खाँ लव्स इंडिया और बनारस तो पूरे lesson में से आपको दो instances ऐसे बताने हैं जिनको पढ़कर आपको लगा कि बिस्पिल्ला खाजी बनारस और इंडिया से बहुत जादा प्यार करते हैं तो पहला incidence तो यही कि उन्होंने USA जाने से मना कर दिया USA में स्कूल सेट अप करने से मना कर दिया और दूसरा यह जब उन्हें भारत रत्न से नवाजा जा रहा था तब उन्होंने कहा कि इंडिया से कुसकी पहचान है हम सभी को अपने अपने बच्चों को म्यूजिक सिखाना चाहिए So I have written here बिस्मिल्ला's love for India and Banaras are shown by the fact that he refused to set up a शेहनाई school in USA तो कैसे पता चलता है हमें बिस्मिल्ला खार जी को इंडिया और Banaras से बहुत प्यार था सबसे पहला instance यही कि उन्होंने USA में स्कूल सेट अप करने से मना कर दिया था as he could not leave Banaras and River Ganga क्योंकि वो Banaras को और River Ganga को नहीं छोड़ सकते थे Secondly, when he was honored with the Bharat Ratna he declared that Indian classical music was India's richest heritage तो जब उन्हें भारत Ratna से नवाजा जा रहा था तो उन्होंने कहा that India's classical music was India's richest heritage मतलब कि हमारा classical music ही हमारी पहचान है तो इस culture को खोने ना दे अपने अपने बच्चों को classical music जरूर सिखाए So, हमने पूरे चाप्टर को अच्छे से discuss कर लिया इसके सारे question answers देख लिये इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पर खतम होता है I hope आपको वीडियो पसंद आई हो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे चानल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबना ना भूले ताकि आने वारी सभी वीडियो के अपडेट आप तक पहुंसती रहे तो आप से मिलते हैं आगे आने वारी वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक केर वाव ग्रेट दे